My first vlog viral कैसे होना है। इस बंदे का वायरल हुआ है, एक एक पहला वीडियो ही my first vlog पाँच लाख पहुंचा है, तो कुछ ना कुछ तरीके अपनाए होंगे। अरे सोनू जी कैसे हैं?
हेलो, हो गया सर। अच्छे हैं सर।
अरे सुना तुम्हारा फर्स्ट व्लॉग वायरल हुआ है यार,
हाँ सर, वो वायरल हो गया सर गलती से।
गलती से हो गया, डिलीट कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए।
हाँ जी सर।
<laughs>
नहीं सर, वो तो हो गया जो, अब मैं डिलीट नहीं करूंगा। जो हो गया सो हो गया।
अच्छा अच्छा अच्छा, कितने व्यूज आए आपके फर्स्ट व्लॉग में?
चार लाख नब्बे हजार के करीब, चार लाख पांच लाख होने वाले हैं, चार लाख नब्बे हजार हो गए।
अरे वाह क्या बात है, यहाँ लोगों के दस हज़ार नहीं आते, आपके यार पाँच लाख व्यू आ गए और आप कह रहे गलती से हो गए। वाह क्या बात है, ऐसी कौन सी गलती हो गई आपसे जो वीडियो भी वायरल हो जाता है भाई यूट्यूब पर?
हाँ जी सर, कभी कभी गलती से हो जाता है ना, मेरा गलती से वायरल हो गया सर, क्या ही कर सकते हैं।
अच्छा चलिए, हम भी सोच हम भी गलती कर देते हैं, हमें भी कोई टिप्स दीजिए जिससे हम भी गलती करें, हमारा भी वायरल हो जाए। <laughs> देखिए आज हमारे चैनल पे आप लाइव हैं, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग, लाखों लोग आपको देखने वाले हैं, देख रहे हैं, क्योंकि आपका first my first vlog viral हुआ है।
हाँ जी sir.
पहला इंटरव्यू है इस सेकंड लहर में मेरे चैनल पे, जो कि एक वायरल शख्स को जो एक वायरल हुआ है, जिनका वीडियो, पहला वीडियो इनका पाँच लाख व्यू आया है और दूसरे वीडियो में भी अच्छे खासे व्यूज हैं और आज इनके चैनल पे पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं।
हाँ,
तो सबसे पहले आप बताइए कहाँ से हैं आप?
हम बिहार से हैं सर।
अच्छा बिहार से। बिहार वाले बहुत वायरल हो रहे हैं, क्या बात है।
क्या?
<laughs>
हाँ सर, अ, बिहार के पटना जिला से हैं।
अच्छा अच्छा, नाम क्या है आपका?
सोनू.
सोनू। कितनी एज है आपकी?
Sixteen year sir.
सोलह साल के हैं आप। एजुकेशन क्या है आपकी?
टेंथ.
टेंथ, दसवीं क्लास में पढ़ रहे हैं। अरे बाप रे, यूट्यूबर बनना है दसवीं क्लास से ही, क्या बात है।
ट्राई तो एट एट क्लास से ही कर रहे थे सर, लेकिन फाइनली टेंथ क्लास में जाते जाते सक्सेस हो।
अच्छा अच्छा, तो आपका my first vlog viral हुआ है जिस पर अच्छे खासे व्यूज आए हैं, सब्सक्राइबर कितने मिले आपको उससे?
हाँ, पंद्रह हजार के करीब।
अच्छा अच्छा, पंद्रह हज़ार। तो ऐसा क्या किया कि आपका my first vlog viral हुआ है? यहाँ पर काफ़ी सारे लोग मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, डाल रहे हैं, काफ़ी सारे वीडियो डाले हैं, लेकिन उनका वायरल नहीं हो रहा है। आपका क्यों हुआ? बहुत सारे लोग यही देखना चाह रहे हैं क्योंकि ब्लॉगिंग का बहुत ज़्यादा क्रेज़ है आज की डेट में और ब्लॉगिंग में व्यूज़ आ रहा है। अगर आपका वीडियो आपको लोग पसंद कर रहे हैं तो आपके व्यूज़ बहुत बढ़िया आ रहे हैं।
तो ब्लॉगिंग का क्रेज़ बहुत ज़्यादा है, पैसा भी बहुत है और सौरभ जोशी से काफ़ी ज़्यादा लोग इंस्पायर हैं क्योंकि बहुत अच्छा पैसा कमा रहा है वो, लाखों करोड़ों रुपए महीने कमा रहा है। तो ब्लॉगिंग तो बहुत अच्छा करियर है, लेकिन आखिर ब्लॉगिंग में पहला कदम जो होता है my first blog होता है, ठीक है, जिसमें आपका इंट्रो होता है। तो आपका वीडियो वायरल कैसे हुआ? कुछ ना कुछ कि पहला वीडियो डाला आपने वायरल हो गया कि कुछ और तरीका है, बताइए थोड़ा सा, हमारी ऑडियंस देख रही है आपको।
निजी मैंने तो my first vlog को वायरल करने के लिए मैंने ना चालीस से पचास चैनल को मैंने क्रिएट किया है। जब my first vlog का फर्स्ट ट्रेंड आया था ना, जो कि पहली लहर, तो पहली लहर में मेरा ना my first vlog viral नहीं हो पाया। मैंने बहुत ज़्यादा ट्राई कर लिया था because मेरे को एक्सपीरियंस नहीं था, ठीक है। मैं बहुत दिनों से अभी यूट्यूब पे दो साल हो गए मेरे को काम करते करते, तो मेरे को एक्सपीरियंस नहीं था थंबनेल लगाना, लाइक थंबनेल बनाना अच्छे से प्रोफेशनल तरीके से। देखिए my first vlog जो वायरल होता है ना थंबनेल से ही और टाइटल टैग से, ठीक है।
अच्छा अच्छा,
तो मेरे को थंबनेल बनाना थंबनेल बनाने के लिए प्रोफेशनल तरीके से आता नहीं था, ठीक है। और मैंने बहुत ज़्यादा ट्राई कर लिया बट हुए नहीं। फिर दूसरी लहर जब आई my first vlog की, मैंने तीन बार इसमें भी ट्राई किए, चौथे बार मैंने गॉड पे छोड़ दिया था ये कि चलो भाई होगा तो होगा वरना नहीं। मैं कोचिंग जा रहा था तो बीच रास्ते में मेरे दिमाग में सर एक आइडिया आया कि चलो भाई my first vlog को लास्ट ट्राइंग करते हैं। लास्ट ट्राइंग करते करते भाई <laughs> मतलब मेरे एक दिन में साठ से सत्तर व्यूज आए थे। फिर आ, मेरा मेरा ना दस ईमेल आईडी था मेरे फोन में, मैं उसी से सर्च कर करके वॉच करता था।
हम्म,
फाइनली मेरा चौदह दिन के बाद मेरा आ, एक लाख के करीब व्यूज आ गए थे, अभी तो पांच लाख।
वाह क्या बात है। मतलब आपने डाल दिया और एट रैंडम में डाला और आपने उसको अपने आईडी से वॉच किया। पहले दिन आपके साठ से सत्तर व्यू आए थे,
हाँ जी सर,
वो भी कहाँ से लाए थे आप व्यूज?
वो मैंने वो मेरा ही था, वो मेरा ही था, एक दो था ऑडियंस का।
अच्छा अच्छा, आपने मतलब कि वॉच टाइम दिया अपनी वीडियो का, इसका मतलब कि आपने फुल वॉच किया होगा।
हाँ मैंने फुल फुल वॉच किया, ऑडियंस रिटेंशन अच्छा आता रहा।
ये टाइटल टैग कहाँ से लगाया था आपने, डिस्क्रिप्शन बताओ थोड़ा से।
जैसे किन्हीं का my first vlog मैंने सर्च किया, जिसका जिसका वायरल था मैंने उसका टाइटल ये डिस्क्रिप्शन को मैंने कॉपी कर लिया, अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया था।
हम्म,
थोड़ा थोड़ा सबका डिस्क्रिप्शन को कॉपी करके अपने डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया, टैग में भी डाला था।
हाँ हाँ, तो बस अच्छा, वही वायरल जो लोग हुए हैं उन्हीं का आपने कॉपी करके अपने वीडियो में डाल दिया।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
और
थंबनेल थोड़ा अट्रैक्टिव था और मैंने वीडियो में थोड़ा सा सौरभ जोशी की क्लिप यूज कर लिया था, आ, उस जो कि मैंने फर्स्ट बार किया था, मैंने फर्स्ट बार किया था ना, तो
ओ भाई, अच्छा, इसके पहले इसके पहले कभी नहीं किया था?
इसके पहले मैंने कभी भी अलग नहीं किया था, इसमें मैंने अलग कर दिया।
अच्छा, इसमें सौरभ जोशी को ले आए जो ब्लॉगिंग के बादशाह हैं, उन्हीं को ले आए लो।
हाँ जी।
वाह भाई बहुत सही, बहुत दिमाग लगा ले गए तभी तो वायरल हुए हैं। लोग दिमागी तो नहीं लगा पा रहे हैं यहाँ पर, जो नहीं लगा पा रहे हैं वो नहीं चल पा रहे हैं।
हाँ, जैसे एक ही
और हाँ, काम तो काफ़ी सारे लोग कर रहे हैं, तो क्या बोलना चाहेंगे कि क्या my first vlog क्या सभी का वायरल होगा? क्या क्या करें ये लोग, ये लोग क्या करें?
देखिए, my first vlog तो आखिर सभी का वायरल होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि सब लोग मेहनत कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म,
तो अगर जो आप एक ही टाइप के वीडियो बनाते रहेंगे और ट्राई नहीं करेंगे, बार बार एक वीडियो दो दस वीडियो डाल करके आप थक जाएंगे, तो ऐसे नहीं हो पाएगा ना। जैसे आप थोड़ा सा अलग कीजिए, जैसे मैंने किया तो मेरे देख करके दो तीन का वायरल हो गया, फिर और भी अगला कुछ अलग करे तभी तो होगा ना सर।
अच्छा, हाँ, कुछ नया करोगे तभी। देखो पहली लहर में काफ़ी लोग वायरल हुए, दूसरी लहर में भी काफ़ी सारे लोग वायरल हुए। क्या आपको क्या लगता है तीसरी लहर आएगी?
हाँ जी, कोरोना की तीसरी लहर आएगी।
अच्छा, नहीं my first vlog की।
हाँ जी, हाँ जी, दोनों की दोनों की तीसरी लहर आएगी।
अरे वो कोरोना की ना लाओ यार, कोरोना की ना लाओ, ये वाली ले आओ, भले अच्छी ये वाली लहर अच्छी है, इसमें किसी का कैरियर बनेगा, पैसा भी कमाएगा वो यूट्यूब से।
ये ट्रेंड में चल रहा है तो इसके ट्रेंड का भी साथ में नहीं।
<laughs>
हाँ जी, हाँ जी सर, अभी तो ट्रेंड में तो तीसरी लहर तो जरूर आएगा। कोई बंदा कुछ अलग करे वही तीसरी लहर को ला देगा।
तो ये घर वालों का क्या रिएक्शन है? बताया घर वालों को कि मैं वीडियो बनावत हूँ, बना रहे हैं?
हाँ घर हाँ हाँ हाँ, घर वालों का अलग ही रिएक्शन था। जब मेरा वायरल हुआ तभी मैंने बताया था, पहले नहीं बताया था कि मैं यूट्यूब पे वर्क करता हूँ।
अब जब पैसा आएगा तब क्या होगा? तब तो और खुश होंगे।
पैसा आएगा, झटका लगेगा घर वाले।
आए आए, तो मतलब दसवीं क्लास में कमाने लगेंगे थोड़ा बहुत है।
हाँ हाँ, वो तो पढ़ाई का खर्चा थोड़ा बहुत निकल जाएगा।
अच्छा, खुद से निकालेंगे, वाह क्या बात है, कमाल कर दिया भाई। तो गाइस ये पहले शख्स हैं जिनका इंटरव्यू मैं ले रहा हूँ अपने चैनल पे, जो दूसरी लहर में, और इनका वीडियो वायरल हुआ है। इनके चैनल पे आज चौदह से पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं और पहला फर्स्ट ब्लॉग इनका पाँच लाख से ऊपर गया, क्योंकि उसमें इन्होंने यूनिकनेस किया, इन्होंने थोड़ा सा सौरभ जोशी का क्लिप यूज़ किया। तो वो चीज़ें अब आप कैसे वायरल होंगे, आप भी कुछ नया सोचिए, थंबनेल पे काम करिए। और वीडियो एडिटिंग के बारे में क्या बोलना चाहेंगे? क्या म्यूजिक वगैरह डालना पड़ेगा तभी वायरल होगा?
वो जरूरी नहीं है ना सर, मेहनत जरूरी है।
अच्छा
जब मेहनत करेंगे जब हो जाएगा।
अच्छा, मेहनत जरूरी है।
देखिए म्यूजिक अलग अलग आप।
आपने कितनी मेहनत किया जो आज आप बातें कर रहे हो बड़ी बड़ी कि मेहनत करो, मैं कितनी मेहनत किया बताओ?
सर मैंने तो दो साल से मेहनत किया, मैंने ना चालीस से पचास चैनल क्रिएट कर लिया था। बहुत मेहनत लगे थे वायरल करने में, बहुत ट्राई किया था मैं, फिर लास्ट में जा करके हो गया।
अब सुकून मिल रहा है?
हाँ जी, अब तो सुकून तो मिलेगा ही।
क्या लगता है आपको ये सारे जितने भी सब्सक्राइबर मिले इनको आप रोक पाएंगे? गट्स है इतने आपके?
जी।
अच्छा,
जी हाँ, मैं अ, अंदर से अंदर से तो मैं पक्का अभी से ही सोच रहा हूँ कि अ, ऐसा करूंगा ना, यूट्यूब पे अपने चैनल पे न्यू कंटेंट लाऊंगा, जिससे कि मेरा ऑडियंस रुकेंगे और भी नए नए ऑडियंस मेरे चैनल पे।
हाँ, क्योंकि ये गलतियां आप भी मत करना। काफ़ी सारे लोगों का पिछली बार भी वायरल हुआ लेकिन उनकी ऑडियंस चली गई उनको छोड़ के, तो उनको रोक कर रखना पड़ेगा आपको, उनके हिसाब से कंटेंट देना पड़ेगा जो उन्हें पसंद हो।
हाँ जी।
उनसे पूछिए,
हाँ जी।
क्यू एन ए करिए, उनसे पूछिए, पता चलेगा उनको आपको, है ना।
हाँ जी। हाँ जी सर।
हाँ चलिए, बहुत अच्छा लगा आप हमारे चैनल पे आए और हमारी ऑडियंस ने देखा, ठीक है।
Thank you.
तो भाई का चैनल है, देखिए जाके कैसे वायरल हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी चैनल की। तो Sonu Aducational Vlogs, राइट?
हाँ जी सर।
अरे वाह, एजुकेशनल क्या नाम एजुकेशनल क्यों रखा आपने?
यस। देखिए अ, मैंने बहुत ज्यादा नाम रखा था, लेकिन मैं पढ़ाई करता हूँ, सोचा कि इस पे एजुकेशनल वाली बातें बताएंगे, लेकिन मैंने ब्लॉग डाला, सोचा कि ब्लॉग पहले डाल लेते उसके बाद एजुकेशनल वाली बातें करेंगे, तो हमने एजुकेशनल Sonu Aducational Vlogs रख लिया, लेकिन उसमें मैं जान करके ना अपने हिसाब से मैंने ई के जगह पे एक कर दिया, क्योंकि मुझे अलग करना था इसलिए।
चले बहुत सही, अरे वाह क्या बात, अलग करना था, तुम अलग ही करते हो सब कुछ हैं, तभी तो आज my first vlog viral करा हो।
हाँ जी sir.
जब कोई अलग नहीं करेगा तो कैसे करेगा, कैसे चलेगा? तो बात समझिए। फाइनली इनसे मेरी बात हो गई, आप लोगों ने देख भी लिया कि लाइव स्ट्रीमिंग में मैंने बात किया आपसे। जो भी चीज़ें हैं, कभी आते आते हैं, कभी पटना में मीटअप करेंगे तो ज़रूर मिलेंगे आना आप, ठीक है।
हाँ जी, जरूर आएंगे सर।
हाँ हाँ, अभी तो आ नहीं सकते, थोड़ा सा बिजी हम भी, जब आएंगे तब आपको बताएंगे।
हाँ हाँ।
तो गाइस आप समझ गए होंगे my first vlog viral कैसे होना है। इस बंदे का वायरल हुआ है, एक एक पहला वीडियो ही my first vlog पाँच लाख पहुंचा है। तो कुछ ना कुछ तरीके अपनाए होंगे जो आपको इन्होंने बता दिए। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और भाई के चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक बार जाके चेक करिए और भाई को भी सपोर्ट करिए। अब इतना टाइम निकाल के इसने इस वीडियो के लिए टाइम दिया और आपको तरीके बताया जो उसने फॉलो किया, जो उसे जैसा लगा, ठीक है। क्योंकि कोई तरीका नहीं है, पहली बात तो यूट्यूब पर कोई भी ट्रिक नहीं है। क्या तरीका है, कोई ट्रिक है?
नहीं सर, ट्रिक नहीं है, मेहनत ही एक ट्रिक है।
मेहनत ये ट्रिक है और बस, और कुछ नहीं। Good, best of luck for your future. ऐसे आगे बढ़िए और अपने ऑडियंस को बचा के रखिए अपने पास, ताकि वो आपको देखें, ठीक है। चलिए, वंदे मातरम, जय हिंद।